अच्छा भाई 2024 साल के WhatsApp के कुछ ऐसे सीक्रेट्स के बारे में बात करेंगे, कुछ ऐसे अपडेट के बारे में बात करेंगे जो आप लोगों को देखना है और WhatsApp के अंदर क्या-क्या चीज़ आप 2024 साल में करोगे, कहां-कहां पर क्या-क्या settings है, इन सारे चीज़ों के ऊपर इस छोटा सा वीडियो मैंने बनाए हैं उन सभी लोगों के लिए जो हमेशा ढूंढते आ रहे हैं WhatsApp के अंदर ये कैसे करे वो कैसे करे। तो चलिए WhatsApp हमने इंस्टॉल कर रखे थे हमारे फ़ोन के अंदर और इसको ओपन करेंगे एंड जैसे गाइस ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ पे बाय डिफॉल्ट मैंने अपने प्राइवेसी के लिए ये जो चैट वगैरह है इसको हाइड करके रखा हुआ है और आप लोगों को करना ये है सिंपली ये जो अपडेट वाला सेक्शन है इसके ऊपर अगर आप क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे क्लिक करके एक तो आपको पता है यहाँ पे ना आप लोग स्टेटस इस तरीके से देख सकते हैं, पहले ऐसा नहीं आता था, ऐसे करके आप अपने स्टेटस को देख सकते हैं। और दूसरी चीज ये जो प्लस बटन आपके सामने आ रहा है इसके ऊपर अगर आप क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे क्लिक करते ही आपके सामने क्रिएट चैनल और फाइंड चैनल ऑप्शन आ जाएंगे। क्रिएट चैनल के ऊपर जैसे गाइस आप लोग क्लिक करते हैं, यहाँ पे क्लिक करके आप अपना चैनल बना सकते हैं और ध्यान रहे आपका चैनल का एक्सेस आपके पास ही रहते हैं और आपके चैनल के ऊपर जितने भी लोग ज्वाइन होते हैं वो आपका नंबर नहीं देख पाते हैं। मतलब आप अपने चैनल के ऊपर जो भी शेयर करोगे वो जो लोग ज्वाइन होंगे वो वो ही देख पाएंगे, आपके पर्सनल कोई इन्फॉर्मेशन वो नहीं देख पाएंगे। उसी के साथ फाइंड चैनल के ऊपर जैसे गाइस आप लोग क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे क्लिक करके आप कोई सा भी चैनल को सर्च कर सकते हैं एंड यहाँ पे इसी तरीके से आपको न्यूज़ चैनल या फिर फेमस जो हमारा आर्टिस्ट वगैरह है या फिर पॉलिटिशियन के जो जो लोग हैं वो सारे के सारे यहाँ पे दिखाते हैं, तो उनको आप लोग फॉलो वगैरह कर सकते हो। एंड इसी तरीके से आप अपने चैनल को बना सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे चैनल बना रखे हैं। और साथ ही साथ अगर हम बात करें, आप लोग अगर देखोगे ये जो आपके थ्री डॉट वाला ऑप्शन है इसके ऊपर अगर आप क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे क्लिक करके settings के ऊपर आपको आना है, यहाँ पे अकाउंट settings के ऊपर आपको जाना है एंड ये जो है पस की, इसके ऊपर अगर आप क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे क्लिक करके आप एक पस की क्रिएट कर सकते हैं। मतलब आपके WhatsApp आपके बगैर कोई भी ओपन नहीं कर सकते हैं, कोई भी किसी भी तरीके से। उसके बाद यहाँ पे टू स्टेप वेरिफिकेशन यहाँ पे लगा सकते हैं, जिसके ऊपर क्लिक करके आप यहाँ पे टू स्टेप वेरिफिकेशन को टर्न ऑन कर सकते हैं, जिससे और भी सिक्योरिटी बढ़ जाते हैं। मतलब जब भी कोई WhatsApp के ओपन करने की कोशिश करेंगे आपके नंबर से तो ऑटोमेटिकली टू स्टेप वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद ही WhatsApp ओपन होंगे। उसी के साथ यहाँ पे नंबर को चेंज कर सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करके WhatsApp आपका सेम रहेंगे लेकिन नंबर बदल जाएंगे। उसी के साथ यहाँ पे रिक्वेस्ट अकाउंट इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे क्लिक करके आपके अकाउंट के जितने भी इन्फॉर्मेशन वगैरह है वो सारे के सारे आप लोग रिक्वेस्ट कर सकते हैं। जैसे गाइस आप लोग यहाँ पे क्लिक कर देते हैं request channel report, request account report, इसके अंदर आप लोग क्लिक करते ही आपका जो है ये रेडी होने के बाद आपके पास भेज दिया जाएगा। उसी के साथ यहाँ पे डिलीट अकाउंट का ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं, इसके ऊपर क्लिक करके आप अपने अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं। उसी के साथ बैक करने पर प्राइवेसी के अंदर आपको सिंपली ये जो ऑप्शन देखने को मिलते हैं रीड रिसिप्ट्स, इसके ऊपर क्लिक करके अगर आप इसको ऑफ कर देते हैं तो आप किसी का वो स्टेटस अगर देखोगे, स्टेटस देखोगे तो उसको नहीं पता चलेगा कि भाई आपने उसका स्टेटस देखे हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से बहुत ही कमाल के ऑप्शन आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। ग्रुप के कुछ सेटिंग, लाइव के कुछ सेटिंग, कॉल, कॉल के ऊपर क्लिक करके ना आप साइलेंट अननोन कॉलर, यानी कोई भी अगर अननोन नंबर से जो नंबर आपके फ़ोन पे सेव नहीं है उस नंबर से कॉल करते हैं तो ऑटोमेटिकली ना कॉल साइलेंट हो जाएंगे। फिंगरप्रिंट के ऊपर क्लिक करके आप फिंगरप्रिंट को अनलॉक कर सकते हैं, फिंगरप्रिंट लॉक अपने WhatsApp के ऊपर लगा सकते हैं। ये कोई एप्लीकेशन का सेटिंग नहीं है, मतलब ऐप सेटिंग नहीं है, settings के ऊपर जाके ये WhatsApp का खुद का सेटिंग है। इससे आपके WhatsApp जो है वो कमाल के सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं, दूसरा कोई आने का चांस नहीं है। लास्ट सीन यहाँ पे कुछ चेंजेस हुए हैं, इसके ऊपर क्लिक करके आप यहाँ पे लास्ट सीन के जगह पे यहाँ पे देख सकते हैं, इस तरीके के आपको सेटिंग दिखने के लिए मिल जाएंगे। Who can see when I am online, मतलब आप जब ऑनलाइन रहेंगे तब आप क्या कर सकते हैं, मतलब कौन-कौन आपके चेक कर सकते हैं कि भाई आप ऑनलाइन हैं। तो आप जो लास्ट सीन में सेट करके रखेंगे आपके कॉन्टैक्ट बस है, तो आप यहाँ पे सेम एज लास्ट सेंड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अबाउट देख सकते हैं कि इसको अबाउट दिखा सकते हैं। स्टेटस के सेटिंग है, स्टेटस कौन-कौन लोगों को आप लोग शेयर करना चाहते हैं वो पहले जैसा है। आप लोग यहाँ पे ना स्टेटस के अंदर एक चीज़ ऐड हुआ है, ये टैब फेसबुक का ऑप्शन रहेंगे, तो इसके ऊपर क्लिक करके आप फेसबुक को ऐड इसके ऊपर कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर और भी ऑप्शन है, चैट के ऊपर क्लिक करके ना आप लोग यहाँ पे फॉन्ट साइज को बदल सकते हैं, मीडियम स्मॉल वगैरह कर सकते हैं, बहुत ही कमाल का ऑप्शन है। एंड यहाँ पे चैट बैकअप ले सकते हैं। उसी के साथ ये जो चैट बैकअप वाला ऑप्शन है ये आपको गूगल ड्राइव लेगा एंड गूगल ड्राइव पे ये आपके चैट को बैकअप करते रहेंगे। तो वॉलपेपर वगैरह यहाँ से बदल सकते हैं एंड आप थीम को यहाँ से डार्क या फिर लाइट के ऊपर शिफ्ट हो सकते हैं। बहुत ही ऑप्शन अच्छा अच्छा इसके अंदर दिया हुआ है। देखिए मैंने डार्क वगैरह सब कुछ कर सकता हूँ। एंड उसी के साथ इसके ऊपर और भी settings है, अगर आप नोटिफिकेशन के ऊपर जाओगे नोटिफिकेशन को यहाँ से बंद कर सकते हो एंड लाइट को आप लोग बदल सकते हो। नोटिफिकेशन लाइट कैसे रहेंगे, रेड अगर चाहते हैं रेड हो जाएंगे, येलो पर्पल जो कलर आपके पसंद है वो आप लोग लगा सकते हैं। देखिए WhatsApp के ऊपर तरह तरह के settings है, मैंने मेजर वो वो settings आपको बताने की कोशिश की है जो settings हमेशा हमारे काम आते हैं। स्टोरेज एंड डाटा इसके ऊपर क्लिक करके ना इस सेटिंग को अगर आप ऑन कर देते हैं use less data for calls, तो आपके जो कॉल होंगे, जितने भी कॉल होंगे वो कॉल के ऊपर ना आपके जितने भी कम हो सकते हैं डेटा यूज़ होंगे। अब देखिए यहाँ पर नेटवर्क कितना यूज़ हुए हैं आपके WhatsApp के ऊपर वो यहाँ पे दिखा देते हैं, कितना रिसीव हुए हैं, कितना सेंड हुए हैं। एंड यहाँ पे मैनेज स्टोरेज, यहाँ पे इतना स्टोरेज ये ले रखे हैं, तो इन सारे स्टोरेज को अगर आप देख सकते हैं को किसने कितना कितना यहाँ पे आपके स्टोरेज ले रखे हैं, ठीक है। तो इसको आप लोग हटा सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। एंड अगर डिलीट करना चाहे तो यहाँ पे आपको वो वो फाइल दिखाएंगे किस वजह से आपके WhatsApp के ऊपर आपके मतलब, अ, स्टोरेज हमेशा फुल दिखाते हैं। देखिए इस चैनल के ऊपर हम वो वो वीडियो को कवर करते हैं जो आज के तारीख में सबको ज़रूरत होते हैं डिजिटल टेक्नोलॉजी लाइफ के ऊपर। मेक श्योर गाइस हमें मोटिवेट करने के लिए इसे चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि एक वीडियो के अंदर हर एक टॉपिक बताना मुश्किल है। इसी वजह से हम छोटे-छोटे करके वीडियो बनाते हैं ताकि आप लोगों को मदद हो जाए, आपको समझ में आए और हमें भी आपको समझाने में परेशानी ना हो।